हेलो दोस्तों, I T I classes में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे वर्ष दो हज़ार पंद्रह में पूछे गए trade theory mechanic motor vehicle के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो आइए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और साथ में बेल आइकन भी दबा दें ताकि हमारे नए वीडियोज़ और अपडेट आपको मिलते रहें। तो आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न इसमें दे रखा है आपको, चिपिंग के लिए कास्ट आयरन का कर्तन कोण होता है। ऑप्शन इसमें आपको बताए गए हैं साठ डिग्री, पचपन डिग्री, नब्बे डिग्री व सैंतीस पॉइंट पाँच डिग्री। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए साठ डिग्री। उसके बाद अगला प्रश्न है आपका, चिन्हन करते समय रेफरेंस सतह प्रदान की जाती है। ऑप्शन इसमें आपको बताए गए हैं, पहला ऑप्शन है सरफेस गेज द्वारा, दूसरा ऑप्शन है वर्क पीस द्वारा, तीसरा ऑप्शन है कार्य की ड्राइंग द्वारा, चौथा ऑप्शन है आपका टेबल की सतह को चिन्हित करने पर। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, कार्य की ड्राइंग द्वारा। अगला प्रश्न है आपका, मशीन पर टेपर सैंक ड्रिल पकड़े जाते हैं। ऑप्शन इसमें आपको बताया गया, पहला ऑप्शन है चक द्वारा, दूसरा ऑप्शन है ड्रिफ्ट द्वारा, तीसरा ऑप्शन है स्लीव द्वारा, चौथा ऑप्शन है वाइस द्वारा। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, स्लीव द्वारा। इसके बाद अगला प्रश्न है आपका, दो समान किनारों के थ्रेड की निचली सतह को जोड़ना कहलाता है। ऑप्शन इसमें आपको बताए गए हैं, पहला ऑप्शन है क्रेस्ट, दूसरा ऑप्शन है रूट, तीसरा ऑप्शन है फ्लेक और चौथा ऑप्शन है आपका गहराई। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी रूट होगा। अगला प्रश्न आपका, हेलिकल कोण को ज्ञात किया जा सकता है। इसमें आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है कटिंग कोण द्वारा, दूसरा ऑप्शन है चीप कोण द्वारा, तीसरा ऑप्शन है रैक कोण द्वारा, चौथा ऑप्शन है लिप कोण द्वारा। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए कटिंग कोण द्वारा। अगला प्रश्न है आपका, रीमर का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन है इसके, पहला ऑप्शन आपके पास है पतली शीट में छेद करने के लिए, दूसरा ऑप्शन है गहरे छिद्र करने के लिए, तीसरा ऑप्शन है खुरदुरा किनारा हटाने के लिए, चौथा ऑप्शन है छिद्र को बड़ा और फिनिश करने के लिए। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, छिद्र को बड़ा तथा फिनिश करने के लिए। इसके बाद अगला प्रश्न है आपका, स्क्राइबर किस धातु का बना होता है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है माइल्ड स्टील का, दूसरा ऑप्शन है उच्च कार्बन स्टील का, तीसरा ऑप्शन है पीतल का, चौथा ऑप्शन है आपका कास्ट आयरन का। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी उच्च कार्बन स्टील का। इसके बाद अगला प्रश्न है आपका, स्निप्स का प्रयोग खालिस्तान तक की मोटाई की धात्विक चादरों को काटने के लिए किया जाता है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है एक पॉइंट दो एम एम, दूसरा ऑप्शन है तीन एम एम, तीस, तीसरा ऑप्शन है तीन पॉइंट पाँच एम एम, चौथा ऑप्शन है आपका चार एम एम। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए एक पॉइंट दो एम एम।
इसके बाद अगला प्रश्न है आपका, एक क्रॉस पिन हथौड़े का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन इसमें आपको बताया गया है, पहला ऑप्शन है धातु को सभी दिशाओं में फैलाने के लिए, दूसरा ऑप्शन है प्रहार करके धातु को केवल एक दिशा में फैलाने के लिए, तीसरा ऑप्शन है इसमें आपका प्रहार करके धातु को समकोण पर केवल एक दिशा में फैलाने के लिए, चौथा ऑप्शन है इसमें आपका पंच करने और जोड़ने के लिए। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा आपका, प्रहार करके धातु को केवल एक दिशा में फैलाने के लिए। अगला प्रश्न है आपका, निम्न में से कौन सी जी आई सीट का उदाहरण है? ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है एल्यूमिनियम लेपित, दूसरा ऑप्शन है तांबा लेपित, तीसरा ऑप्शन है जिंक लेपित और चौथा ऑप्शन है इसमें सीसा लेपित। इसका जो सही आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी जिंक लेपित। अगला प्रश्न है आपका, सोल्डरिंग आयरन का हेड किस धातु का बना होता है? ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है स्टेनलेस स्टील का, दूसरा ऑप्शन है माइल्ड स्टील, दूसरा ऑप्शन है माइल्ड स्टील का, तीसरा ऑप्शन है लकड़ी या प्लास्टिक, चौथा ऑप्शन आपको दे रखा है फोर्ज तांबा। इसका जो सही आंसर है option number D forge तांबा। इसके बाद अगला प्रश्न है आपका, किसी पदार्थ में छेनी कर्तन करेगी जब। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं, रैक कोण अधिक होगा, दूसरा ऑप्शन है क्लियरेंस कोण बहुत कम होगा, तीसरा ऑप्शन आपका आनत कोण अधिक होगा, चौथा ऑप्शन है इसमें आपका आनत कोण बहुत कम होगा। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी होगा आपका, क्लियरेंस कोण बहुत कम होगा। इसके बाद अगला प्रश्न है आपका, ठंडे इंजन में पिस्टन स्लैप का मुख्य कारण है। पहला ऑप्शन है इसमें आपका अत्यधिक रिंग गैप होना, दूसरा ऑप्शन है आपका क्लियरेंस कोण अत्यधिक कम होना, तीसरा ऑप्शन है इसमें आपका पिस्टन का बोर क्लियरेंस अधिक होना, चौथा ऑप्शन है इसमें आपका कंप्रेसर दाब अत्यधिक होना। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी है, पिस्टन का बोर क्लियरेंस अधिक होना। अगला प्रश्न आपका, पिस्टन उच्च दाब और ट्रांसमिशन शक्ति के साथ कार्यरत होता है, इस प्रकार की पिस्टन की पिन बनी होती है। ऑप्शन इसमें आपको दे रखे हैं, पहला ऑप्शन एल्यूमिनियम मिश्रण की, दूसरा ऑप्शन तांबे की, तीसरा ऑप्शन निकिल मिश्रित स्टील की, चौथा ऑप्शन कास्ट आयरन की। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी है आपका, निकिल मिश्रित स्टील की। इसके बाद अगला प्रश्न आपका, सिलेंडर ब्लॉक में प्रयुक्त पदार्थ उच्च ताप और दाब को सहन करने वाला होता है, यह पदार्थ है। पहला ऑप्शन इसमें आपको दिया गया कास्ट आयरन, दूसरा ऑप्शन है एल्यूमिनियम, तीसरा ऑप्शन है तांबा, चौथा ऑप्शन है पीतल। इसका जो सही आंसर है option number A cast iron. अगला प्रश्न आपका, इंजन की चाल को संतुलित रखने के लिए थ्रो कोण स्थिर होता है। चार सिलेंडर इंजन के लिए थ्रो कोण है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं साठ डिग्री, दूसरा ऑप्शन नब्बे डिग्री, तीसरा ऑप्शन एक सौ बीस डिग्री, चौथा ऑप्शन एक सौ अस्सी डिग्री। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी होगा एक सौ अस्सी डिग्री। अगला प्रश्न आपका, अधिक क्लियरेंस आयतन निर्भर करता है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं, पहला ऑप्शन अधूरे कंबशन, दूसरा ऑप्शन उच्च कंप्रेसर दाब पर, तीसरा ऑप्शन है कम कंप्रेसर अनुपात पर, चौथा ऑप्शन आपको दे रखा है अत्यधिक कंप्रेसर तापमान पर। इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा, कम कंप्रेसर अनुपात पर, या फिर हम इसे कह सकते हैं निम्न कंप्रेसर अनुपात पर।
इसके बाद अगला प्रश्न है आपका, क्रैंक शाफ्ट के एंड प्ले को जांचने के लिए किस गेज का प्रयोग किया जाता है? इसके ऑप्शन आपको दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है प्लास्टिक गेज, दूसरा ऑप्शन है फिलर गेज, तीसरा ऑप्शन है वायर गेज, चौथा ऑप्शन है डायल गेज। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, डायल गेज। इसके बाद अगला प्रश्न है आपका, क्रैंक शाफ्ट पर निम्न में से कौन सी उष्मा उपचार की प्रक्रिया की जाती है? इसमें ऑप्शन दिए गए हैं आपको, पहला ऑप्शन है केस हार्डनिंग, दूसरा ऑप्शन है टेम्परिंग, तीसरा ऑप्शन है नाइट्राइडिंग। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, नाइट्राइडिंग। इसके बाद अगला प्रश्न है आपका, कैम शाफ्ट पर आए वाल्वो तेल पंप तथा इंजन पंप को प्रचालित करता है, इसमें निम्न में से किस पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है एल्यूमिनियम, दूसरा ऑप्शन है कास्ट आयरन, तीसरा ऑप्शन है तांबा, चौथा ऑप्शन है आपका ड्रॉप फोर्ज्ड स्टील। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number B, cast iron.